हेलो दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत है इस चैनल पे और आज मैं लेकर आया हूँ एक जापानीज मंगा movie Berserk the golden arc 3 the advent. दोस्तों ये मूवी रिलीज हुई थी 1 फरवरी 2013 में और इसकी IMDb rating है 7.9। दोस्तों ये मूवी berserk का लास्ट पार्ट है और अगर आपने इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा तो लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, वरना मूवी का आखिरी पार्ट आपको समझ में नहीं आएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक करें अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आए तो। मूवी की शुरुआत होती है एक फ्लैशबैक से, जहां griffith की परवरिश एक हम्बल बैकग्राउंड में हुई थी, लेकिन किसी मुसीबत के चलते उसका सब कुछ छिन गया और griffith सड़कों पर आ गया। बचपन में वो सड़कों पर पला बढ़ा और साथ ही बच्चों में हमेशा अव्वल रहता और वहीं शहर के सबसे ऊंचे किले को देखकर उसकी लालसा बढ़ी और उसने टारगेट रखा खुद के एक किंगडम बनाने का, तब वो उसकी असली जीत होगी। लेकिन उसके बचपन के सपने में गट आ जाता है जिसने उसे उसकी मंजिल को उससे अलग कर दिया और griffith की आंख खुलती है। griffith को टावर ऑफ रिबर्थ में कई महीने हो चुके हैं और इतने टॉर्चर के बाद उसके शरीर में सिर्फ उसकी जान ही बची है। griffith देखता है कि दीवार में सुराख कर कुछ डिमोनिक क्रिएचर उसके नजदीक आकर उसे अपना राजकुमार बुलाते हैं और तभी उसे भविष्य में होने वाली घटना का एक झलक मिलती है और एक मिस्ट्रियस आकृति उसे अपना किंग्समैन बताकर जल्द ही मिलने का आश्वासन देता है। वहीं मिडलैंड के किसी जंगल में दो लकड़हारे एक पेड़ को काट रहे हैं और तभी एक विशाल दानव आकृति उनके नजदीक से होकर गुजर जाती है। वो दोनों डरकर मिडलैंड के चर्च को इसकी जानकारी देते हैं और चर्च के पादरी इस होने वाले इंसिडेंट से घबराए हुए हैं जिसका किसी होने वाले अपशकुन की तरफ इशारा है। वहीं टावर ऑफ रिबर्थ की नालियों में खोया हुआ बैरिट किसी नदी में है जो griffith की पहुंच से अब मीलों दूर है। वहीं band of hawk अपराधी बनने के बाद अब जंगलों में छुपे हुए हैं और अब उनकी नई कमांडर casca किसी तरह तो band of hawk को मिटने से बचाए हुई है। जुड़ो कास्को को बताता है कि उसके गुप्तचर रिकट वापस आ गया है और उसने griffith का पता लगा लिया है। तभी चोरी छुपे कैंप पर हमला होता है जो न सिर्फ गार्ड्स बल्कि घोड़ों को भी नहीं बख्शते और घोड़े की आवाज सुनकर casca टेंट से बाहर आती है। कैंप में गार्ड की लाश देख वो सबको हमलावर की अलर्ट करती है और तभी उस पर भी हमला होता है जिससे वो किसी तरह तो बचती है और वो असैसिन casca के पीछे आकर फुर्ती से हमला करता है जिसका सामना casca भी बमुश्किल कर पा रही है। तभी मिडलैंड की आर्मी कैंप पर धावा बोल देती है और जंगल में जोरदार लड़ाई शुरू हो जाती है। वो असैसिन बड़ी आसानी से casca को गिराकर उसकी गर्दन पर अपना हथियार रख सरेंडर के लिए कहता है, मगर casca हार मानने वालों में से नहीं है और इससे पहले कि वो असैसिन casca को मार देता उस पर एक जोरदार वार होता है जो गट ने किया है और वो असैसिन फिका जाता है। दरअसल गट को जब पता चला कि band of hawk को मुजरिम करार कर दिया गया है तो वो उनकी मदद के लिए वापस लौट आया। यहाँ पता चलता है कि वो असैसिन सिलट कुशन वॉरियर है और बाकी का क्लैन का लीडर है और ये एक मर्सनरी ग्रुप है जो मिडलैंड की तरफ से लड़ रहे हैं। गट को देखते ही band of hawk में एक नई जान आ जाती है और वो एक नई ऊर्जा से दुश्मनों का सामना करते हैं। सिलट एक प्राउडी वॉरियर है और इसलिए वो गट का सामना अकेले ही करता है, लेकिन गट थोड़ी ही देर में उसके हर वार का दमदार जवाब देकर उसे हरा देता है। सिलट को भी समझ में आ जाता है कि वो गट से नहीं जीत सकता, इसलिए डाइवर्जन के तौर पर वो गट और casca पर दो छल्ले से हमला करता है, जिससे गट तो बच जाता है और जूडो casca को बचा लेता है। गट को जूडो के थ्रू पता चलता है कि उसके जाते ही griffith और band of hawk के साथ क्या हुआ और कॉर्कस को लगता है कि गट को इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता और इसलिए वो वहां तब नहीं था जब हॉक को उसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। अगले दिन casca गट को लड़ाई के लिए चुनौती देती है, जिसे गट हल्के में लेता है, लेकिन casca उस पर वार करते हुए कहती है कि ये सब गट की वजह से हुआ, उसकी वजह से griffith कमजोर पड़ गया और band of hawk की ये हालत हुई और गट को अपनी गलती का एहसास होता है और वो casca का वार खुद पर ले लेता है। गट को ऐसा करते देख casca भी घबरा जाती है और गट कन्फेस करता है कि उसने भी वही किया जो griffith कर रहा है, अपने ड्रीम को परस्यू। casca भी कन्फेस करती है कि ना तो वो griffith की ताकत बन पाई ना उसकी औरत, और उसे पहले ही पता चल गया था कि griffith के दिल में उसकी वो जगह नहीं है। फिर भी उसने हर मुमकिन कोशिश की और वो अब थक चुकी है और वो हॉक को गट के हवाले कर सुसाइड अटेम्प्ट करती है, लेकिन एन वक्त पर गट उसे बचा लेता है। casca को अफसोस होता है कि उसकी वजह से हर बार गट का ही खून बहता है और यहाँ पर गट अपने प्यार का इजहार करता है और वो कुछ रोमांटिक मोमेंट शेयर करते हैं। गट चाहता है कि जब वो griffith को रेस्क्यू कर लें, casca उसके साथ रहे और उनका अलग फ्यूचर हो, जिस पर casca सिर्फ हामी भर देती है। कुछ देर बाद गट को वही फीलिंग आती है जो उसे नॉस्फेरातु जॉर्ड से मिलने से पहले आई थी और वो उस खतरे का सामना करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी स्कल नाइट वहां आते हैं और गट को एक प्रोफेसी कहते हैं कि जल्द ही मौत का तूफान आएगा जिसे तुम कंट्रोल नहीं कर सकते। तुम्हारी हिम्मत और संघर्ष ही तुम्हारी ताकत होगी जो उस मौत का सामना कर सकेगी, और वो वहां से चले जाते हैं। गट, casca और हॉक के प्राइम मेंबर्स एक खुफिया रास्ते से टॉवर ऑफ रिबर्थ में दाखिल होते हैं, जहां उनकी मुलाकात प्रिंसेस कैरोलेट से होती है और उसने ही griffith का पता रिकेट को दिया था। वो उन्हें नीचे तहखाने में ले जाती है। दरअसल टॉवर ऑफ रिबर्थ एक हजार साल पुरानी एक एंशिएंट सिटी के खंडरों के ऊपर बनी है, जो एक लेजेंडरी कॉन्करर स्कल किंग का था, जिसने न सिर्फ युद्ध और बर्बादी को रोका बल्कि सभी समुदायों को एक कर एक किंगडम बनाया। लेकिन वो भी ताकत के नशे में बेकाबू होकर अत्याचार करने लगा और नाराज गॉड ने मौत के फरिश्ते भेज सब खत्म कर दिया और मिडलैंड ने अपने शर्मनाक इतिहास को यहीं दफन कर दिया और आज भी इस गुफा के तहखाने पर उस डिस्ट्रक्शन के निशान हैं। band of hawk को कमरे में खून की बदबू और एक लाश मिलती है। griffith की ये हालत देख किसी को भरोसा नहीं होता। उसकी कलाइयों और एड़ियों के टेंडन्स को काट दिया गया है और साथ ही उसकी जीभ को भी। उसके पूरे शरीर पर सिर्फ टॉर्चर के निशान हैं और वो किसी जिंदा लाश से कम नहीं। griffith गट को देखते ही पहचान जाता है और अपनी बची खुची ताकत से उसका गला दबाने की कोशिश करता है, लेकिन गट के पश्चाताप के आंसू देख वो उसे माफ कर देता है। तभी टॉर्चर बाहर से दरवाजा बंद कर देता है और उन्हें बताता है कि पिछले एक साल से उनका रिलेशन हस्बैंड वाइफ का था और उसने अपनी हर इमेजिनरी टॉर्चर को उस पर प्रयोग किया। साथ ही उसकी जीभ को एज प्राइस पोजीशन अपने पास रखा। गट का ये सुनते ही दिमाग खराब हो जाता है और वो दरवाजा तोड़ टॉर्चर की छाती पे अपने तलवार गड़ा उसकी जीभ काट देता है और गट उसे पिट में डाल देता है। तभी वहां टॉवर की सिक्योरिटी आ जाती है और गट अपना सारा गुस्सा उन सोल्जर्स पर उतार जो नरसंहार मचाता है कि खौफ से उनके हाथ पैर कांपने लगते हैं और चाहते न चाहते हुए भी सभी मौत के गार में समा जाते हैं। ये देख तो एक बार हॉक भी कांप जाते हैं, लेकिन वो फिर भी गट के पीछे जाते हैं। वहीं जब किंग को ये बात पता चलती है कि griffith भाग गया तो वो भी कांप उठते हैं। गट और हॉक की मदद एक फॉर्म का मालिक करता है और उसकी हॉर्स कार्ट में वो लोग भाग निकलते हैं। उनका रास्ता रोकने की कोशिश शहर के दरवाजे पर कुछ और सोल्जर्स करते हैं, लेकिन हॉक के सोल्जर्स की मदद से वो बच निकलते हैं। शहर के बाहर निकलते ही मिडलैंड आर्मी उनका पीछा करने लगती है और तभी उन पर सामने से तीरों की वर्षा होती है, जिससे वो किसी तरह तो बच पाते ही हैं कि आर्मी पीछे आ जाती है और गट और पिपिन दोनों ही उन आर्मी के कुछ सोल्जर्स को मार फिर आगे बढ़ते हैं और कुछ दूर आगे बढ़ते ही कॉर्कस आर्मी पर तीरों की वर्षा कर देता है और उन आर्मी पर हमला कर देता है, जिससे गट और बाकी लोग griffith को लेकर भाग निकलते हैं। इतने लंबे दिनों बाद मिली जीत से band of hawk के हौसले दुरुस्त हो जाते हैं और वहीं गट griffith की स्पीडी रिकवरी के लिए मरहम पट्टी करता है। जूडो casca को बताता है कि griffith की हालत बद से बदतर हो चुकी है, ना ही वो कभी खड़ा हो सकता है, ना बोल सकता है और ना ही कभी तलवार उठा पाएगा। और इस बात से casca भी निराश हो जाती है और जब ये बात पूरे band of hawk को पता चलती है तो उनकी नई उम्मीदों पर पानी फिर जाता है और कॉर्कस बेउम्मीद जमीन पर रोने लगता है। casca को कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या कहे क्या करे, क्योंकि उस पर पूरे बैंड की उम्मीद और उनके सपनों का भार है और वो उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकती। casca को परेशान देख गट उसे धीरज देता है और griffith उनके आपस की बॉन्डिंग को कार्ड से देख लेता है। जुडो गट को casca को अपने साथ ले जाने के लिए कहता है, क्योंकि पहले ही casca इस बैंड को अपना सब कुछ दे चुकी है और वो एक फ्रेश स्टार्ट डिजर्व करती है और उसके बदले जुडो खुद griffith को अपने साथ ले जाकर एक नए ग्रुप को फॉर्म करेगा और उसका ख्याल रखेगा। जुडो की बात सुनते ही वहां कुछ और सोल्जर्स आ जाते हैं जो गट के साथ जाने की रिक्वेस्ट करते हैं और गट को कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या कहें। griffith casca को अपने नजदीक पाकर उसके साथ होने की कोशिश करता है और casca उसके एहसान के बदले उसके बुरे वक्त में उसके साथ रहना चाहती है, क्योंकि अब griffith को उसकी जरूरत है और वो गट के साथ जाने से मना कर देती है और उसे जाने के लिए कहती है। griffith casca की सभी बात सुन लेता है और अपने ड्रीम्स के विजन में वो खुद को उसकी मंजिल तक बढ़ने के लिए कहता है और ऐसा करने में वो अपने ही कार्ट को आगे बढ़ा देता है। कार्ट को आगे जाता देख गट बाकी लोगों को इन्फॉर्म करने का कहकर उसका पीछा करता है। तभी कार्ट पहाड़ी के ढलान से उतरते हुए डिसबैलेंस हो जाती है और griffith पानी में फेंका जाता है, जिससे उसकी कोहनी टूट जाती है। griffith को अपनी हालत पर तरस आता है और वो सुसाइड करने के लिए एक सूखे पेड़ के तीखे सिरे से अपने ही गले को भेदने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता और उसके हाथ में उसका बहरेट आ जाता है, जिसे देखकर वो चौंक जाता है। गट और बाकी हॉक जैसे ही griffith तक पहुंचने वाले होते हैं कि वहां इक्लिप्स शुरू हो जाता है और griffith उन्हें न आने के लिए वार्न करने की कोशिश करता है। इक्लिप्स के होते ही गट को नदी में काफी सारे मिस्टीरियस लोग दिखने लगते हैं जो उनकी तरफ ही देख रहे हैं।
गट griffith को बचाने बढ़ता ही है कि griffith का खून उसकी हथेली पर बहरेट तक पहुंच जाता है और बहरेट एक्टिवेट होकर अपना आकार एक चेहरे में बदल लेता है। जैसे ही गट griffith को छूता है, एक तेज रोशनी उठती है और पूरा बैंड एक दूसरे डायमेंशन में पहुंच जाता है, जहां का मंजर ही हार्ट तक कपा देने वाला होता है और पूरा बैंड डर से चीखने लगता है। लेकिन casca पूरे बैंड को कंट्रोल कर फॉर्मेशन बनाने के लिए कहती है। गट griffith को संभालता ही है कि वो उसके हाथ में बहलेट को देखता है जो अब बदल चुका है। वहीं वो मिस्टीरियस लोग आपस में खुशी मनाते हैं कि ग्रैंड नॉक्टर्नल फेस्टिवल आ गया है जो हर 216 साल में आता है और तभी four guardian angel demon god hand एक एक कर वहां पर आते हैं। लेडीसलैंड जमीन से उठती है, यूबिक जो आकाश से आता है, कॉनरेड जो लाशों से बनता है और अंत में वॉइड जो बुराइयों से बनता है। वॉइड griffith को welcome कर बताता है कि गॉड हैंड उसके किंग्समैन यानी भाई हैं और उसकी गॉड हैंड बनने की डेस्टिनी तभी तय हो गई थी जब उसने पहली बार बहलेट को थामा था और उसके गॉड हैंड में रिबर्थ होने के लिए उसे अपने कॉमरेड्स का सेक्रीफाइस करना होगा। ये सुनते ही पूरे हॉक के होश उड़ जाते हैं और गट को अभी भी griffith पर भरोसा है कि वो ऐसा नहीं करेगा और तभी वॉइड griffith को आकाश में ले जाने के लिए उसकी जगह से एक हाथ आकाश में उठा देता है। गट अभी भी griffith को थामे हुए हाथ के साथ ऊपर जा रहा है कि उसका हाथ फिसल जाता है और बचने के लिए वो griffith का हाथ पकड़ लेता है, लेकिन griffith के दूसरे हाथ उखड़ता देख वो उसके हाथ छोड़ देता है और एक चाकू की मदद से खुद को गिरने से रोक लेता है। ऊपर पहुंचते ही griffith से सभी गॉड ऑफ हैंड डायरेक्टली बात करते हैं और griffith को घबराता देख यूबिक griffith को उसके बचपन के ड्रीम्स में ले जाता है, जहां उसने अपने किंगडम बनाने का निर्णय लिया था और उसी बूढ़ी औरत के भेस में वो griffith को बताता है कि उसने अपने ड्रीम्स को पाने के लिए कितने ही लोगों की जानें ली और उसका ड्रीम अभी भी और आहुति मांगता है और अगर उसने ऐसा नहीं किया तो वो सारी जानें बेकार में ही गईं। griffith के पास अब आहुति के लिए band of hawk ही बचा है जिसने उसका हर समय साथ दिया। तभी वहां guts पहुंच जाता है और griffith को याद आता है कि हजारों दोस्तों और दुश्मनों के बीच अगर किसी ने उसे उसके ड्रीम्स को भूलने के लिए मजबूर किया है तो वो guts हैं और अब वो अपने ड्रीम को और धोखा नहीं देगा और वो सेक्रीफाइस की मंजूरी दे देता है। वॉइड बताता है कि सेक्रीफाइस होते ही उसे रेवन विंग्स मिलेंगे जिससे वो कितनी भी ऊंची मंजिलों के पार जा सकता है और तभी मुट्ठी बंद होने लगती है जिसके अंदर griffith है। गट उसे बचाने के बढ़ता ही है कि मुट्ठी बंद हो जाती है और वॉइड जलते हुए सेक्रीफाइसल मार्क को सभी पर भेज देता है जो हर जिंदा मेंबर्स के शरीर में मार्क बना देता है। मार्क के बनते ही डीमन अपने असली रूप में आ जाते हैं और वहां band of hawk का नरसंहार शुरू हो जाता है। इससे पहले कि casca को डीमन खा जाते, पेपिन उसे बचा लेता है और जूडो उसे लेकर निकल जाता है, क्योंकि अगर band of hawk का कमांडर जिंदा रहेगा तो हॉक भी जिंदा रहेगा। वहीं फिजिकल वर्ल्ड में जहां से griffith और हॉक गायब हुए थे, वहां एक भयानक बवंडर है जिसकी आंख में जॉड और स्कल नाइट लड़ रहे हैं। दरअसल जॉड को अंदाजा था कि स्कल नाइट अपने दुश्मन गॉड हैंड्स को रोकने के लिए जरूर आएगा और तब उसे दोबारा स्कल नाइट से लड़ने का मौका मिलेगा।
वहीं मॉन्स्टर डीमन पूरे band of hawk को खा चुके हैं और इस पागलपन और मौत के मंजर से कॉस्कस पागल हो जाता है और अंत में वो भी मौत के गार में समा जाता है। वहीं गट अभी भी griffith को बचाने की कोशिश कर रहा है और तभी उस पर एक मॉन्स्टर का हमला होता है। वहीं जूडो और casca पर भी एक और मॉन्स्टर का हमला होता है और जूडो casca को बचाते हुए खुद को सेक्रीफाइस कर देता है और मॉन्स्टर casca को पकड़ लेते हैं। गट किसी तरह उन मॉन्स्टर का सामना कर रहा है और वो लड़ते हुए एक मॉन्स्टर को मार देता है। वहीं उस हाथ के अंदर एक कोख में griffith है और हॉक मेंबर की हर एक मौत उससे होकर गुजर रही है, लेकिन उसे कुछ महसूस नहीं होता, न डर न दया, बस उसे उसकी मंजिल ही याद रहती है। गट मॉन्स्टर से लड़ते हुए उस विशाल हाथ से नीचे खून की नदी में गिरता है जो band of hawk का है और वो वहां मॉन्स्टर को देखता है जिन्होंने band of hawk को जिंदा ही खा गए। वो गुस्से में उनसे लड़ने को बढ़ता ही है कि Griffith wing of darkness femto बनकर निकलता है और वो सीधे गट के सामने आता है। वो गट को पनिश करने के लिए उसके सामने ही casca का रेप करने लगता है। ये देख गट बढ़ता ही है कि एक मॉन्स्टर गट का हाथ दबा लेता है। गट फिर भी हार नहीं मानता और गुस्से और पागलपन में अपना ही हाथ काटकर टूटी तलवार से griffith पर हमला करता है। griffith के पास नई ताकत है और वो टेलीपैथिक से गट के वार को रोक लेता है, लेकिन गट की ताकत griffith की टेलीपैथिक फोर्स को पार करने लगती है और ये देख griffith गट को दूर फेंक देता है और गट को कुछ और मॉन्स्टर दबा देते हैं और उसकी एक आंख फोड़ देते हैं। तभी ऊपर इक्लिप्स से स्कल नाइट अंदर आ जाता है और वो सीधे वॉइड पर हमला करता है, जिसे वॉइड एक पोर्टल ओपन कर स्कल नाइट के वार को उस पर ही डाल देता है और स्कल नाइट वॉइड को छोड़ नीचे बढ़ता है और रास्ते में मॉन्स्टर को आसानी से मार griffith की तरफ बढ़ता है। ये देख griffith उसे कुछ मॉन्स्टर के बॉल के अंदर नलिफाई कर देता है और तभी पीछे से स्कल नाइट गट और casca को लेकर इक्लिप्स से बाहर चला जाता है और griffith कुछ नहीं कर पाता। स्कल नाइट फिजिकल वर्ल्ड में आकर गट और casca को रिकट के हवाले कर चला जाता है और रिचुअल के खत्म होते ही सभी मॉन्स्टर वापस चले जाते हैं जिन्हें फिजिकल वर्ल्ड में देखा जा सकता है। जब गट की आंख चार दिन बाद खुलती है, वो खुद को एक गुफा में पाता है और उसे पता चलता है कि वो एक आंख और हाथ खो चुका है और उसे ये भी पता चलता है कि casca अपनी सैनिटी और याददाश्त दोनों खो चुकी है। इन सबको वो झेल नहीं पाता और बाहर भागते हुए उसे band of hawk की हर मेंबर्स की याद आती है और शाम होते ही अंधेरे से बुरी आत्माएं उसकी तरफ आकर्षित होती हैं जो उसके सेक्रीफाइसल मार्क की वजह से हैं और वो फिर उनसे लड़ने की कोशिश करता है और तभी स्कल नाइट वहां आ जाते हैं जो उसे फिर उनसे लड़ने के लिए कहते हैं और गट स्कल नाइट की पहली स्वॉर्ड से पूरी रात उनसे लड़ता है और उगते सूरज की पहली किरण के साथ गट और griffith की लेजेंडरी लड़ाई का आगाज होता है और यहाँ ये मूवी खत्म होती है। दोस्तों, इस पार्ट के बाद स्टूडियो ने इसके आगे की कोई मूवी नहीं बनाई। शायद उन्हें प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं मिला या शायद उन्हें ये फायदे का सौदा नहीं लगा। berserk सीरीज के आगे की कहानी 2016 में सीजन 1 और 2 आए, जिसमें इस पूरी सीरीज का एंड नहीं हुआ, लेकिन मंगा कॉमिक्स में जो कि 360 चैप्टर्स का है उसमें एंड बताया गया है। इसलिए अगर कोई अपडेशन आता है तो सीरीज को मैं फिर कंटिन्यू करूंगा। तो दोस्तों, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि इस सीरीज का IXPLANATION आप लोगों तक प्रॉपर पहुंचा सकूं। ये IXPLANATION आपको कैसा लगा मुझे comment सेक्शन में बताएं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें। मैं इस तरह के वीडियोस आपके एंटरटेनमेंट के लिए लाता ही रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।